दिल से निकलेगी ना मरकर भी वतन की उल्फत, मेरी मिट्टी से भी खुश्बुए वतन आएगी। ये पंक्तियां आज पंचकुला पहुँचने पर प्रदेश के मुख्यमंत्री मनुहलाल खटर ने कही। मुख्यमंत्री आज 87 शहीदी दिवस पर पंचकुला के सेक्टर 11-15 के चौक पर शहीद भगत सिंग की प्रतिमा का अनावरन करने पहुँचे थे। इसी दोरान स्कूली बच्चों के इनकलाब जिंदाबाद और भारत मा की जय के नारों का जवाब मुख्यमंत्री मनुहलाल खटर ने ये पंक्ति के साथ दिया। हमारा बाल भी बाका नहीं कर सकती क्योंकि देश के युवा ऐसी ताकतों को नाकोचने चबाने की हिम्मत रखते हैं। मुख्यमंत्री मनुहलाल खटर ने शहीदे आजम भगत सिंग सुखदेव और राजगुरू की शहादत को याद करते हुए उनकी शहादत को महान बताया। और कहा कि आज का दिन गौरव शाली और एतिहासिक है। उन्होंने कहा कि देश की आजादी में कोई भी दल रहा हो चाहे गरम दल, नरम दल या फिर क्रांती दल सभी का मकसद देश को अंग्रेजी हुकूमत से आजाद करवाना था। उन्होंने कहा कि आज एक भगत सिंग नहीं, बलकि हजारों भगत सिंग पैदा करने का जज़बा हमारी माताओं में हैं, भारत माता की जए नारे में भी यही भाव छिपा है। सत्य खबर भी शहीद आजम भगत सिंग सुखदेव और राजगुरु की शहादत पर उन्हें सलाम करता है। सत्य खबर के लिए पंचकुला सेवमन की रिपोर्ट। आप देख रहे हैं सत्य खबर। दबाईए ये सब्सक्राइब का बटन और पाईए देश प्रदेश की हर खबर।